जैसे कि हाल ही में Tata Motors ने अपडेटेड नेक्सॉन और नेक्सॉन डॉट ईवी को लॉन्च किया था, वहीं अब इसके बाद Tata Motors अपनी दमदार एस यू वी Harrier और मिड साइज एस यू वी safari का फेसलिफ्ट लॉन्च करने की तैयारी कर रही है। हालिया रिपोर्ट से पता चला है कि कुछ Tata Motors डीलरशिप को अपकमिंग Harrier और सफारी के लिए अनऑफिशियल बुकिंग्स मिलना शुरू हो गई हैं। हालांकि Tata Motors ने इसके बारे में कोई भी आधिकारिक घोषणा नहीं की है। तो चलिए जान लेते हैं इसके बारे में डिटेल में कि Tata Motors के डीलरशिप में क्या कुछ चल रहा है। खबरों की माने तो Tata Motors डीलरशिप ने Harrier और सफारी फेसलिफ्ट के लिए अनऑफिशियल बुकिंग्स लेना स्टार्ट कर दी हैं। वहीं मार्केट में बातें चल रही हैं कि Harrier के लिए इक्कीस हजार रुपए और सफारी के लिए पच्चीस हजार रुपए में आधिकारिक बुकिंग्स भी कंपनी जल्दी ही शुरू कर सकती है। जहां कंपनी Harrier और सफारी फेसलिफ्ट की लॉन्चिंग इस साल के अंत तक कर सकती है। बात करें Tata Motors की इन प्रमुख एसयूवीज के Design की, तो टाटा की इन प्रमुख एसयूवीज में कई बदलाव देखने को मिल सकते हैं, जहां ये बदलाव एसयूवी के एक्सटीरियर और इंटीरियर दोनों में ही होने की उम्मीद है। वहीं इनमें कर्व कॉन्सेप्ट की रेडिकल Design लैंग्वेज मिलती है, जिसकी झलक हमें हाल ही में लॉन्च हुई नेक्सॉन और नेक्सॉन डॉट ईवी में देखने को मिली थी। बात करूं इसके एक्सटीरियर Design की, तो इसमें एल ई डी हेडलाइट्स के साथ फिर से Design किया गया फ्रंट फेसिया मिलेगा, जहां हाल फिलहाल मिलने वाले मॉडलों की तरह इन अपकमिंग एसयूवीज में हेडलाइट्स के टॉप पर एल ई डी डी आर एल्स के साथ स्प्लिट हेडलाइट जैसे फीचर्स मिलेंगे। वहीं इसमें मिलने वाले हैं फ्रंट और रियर में नए बम्पर्स। इसके अलावा प्रोफाइल में नए एलॉय व्हील Design के अलावा ज्यादा बदलाव नहीं किए गए हैं। वहीं rear L E D tail lights भी बिल्कुल नई दी गई हैं। बात करूं इसके इंटीरियर Design की, तो इसके इंटीरियर में मिलने वाला है एक सॉफ्ट टच लोअर डैश, एक बड़ा सा टाटा लोगो, नया स्टीयरिंग व्हील, फिर से Design किया गया सेंटर कंसोल, एक नया टच और टॉगल क्लाइमेट कंट्रोल पैनल और एक बिल्कुल नई फ्री स्टैंडिंग इंस्ट्रूमेंट स्क्रीन जैसे फीचर्स। अब बात करते हैं इन दोनों ही एसयूवीज में मिलने वाले Engine Power ट्रेन की, तो Tata Harrier और सफारी में एक सौ सत्तर पी एस की पावर और तीन सौ पचास एन एम का टॉर्क जनरेट करने वाला दो पॉइंट ज़ीरो लीटर क्रायोटेक डीजल इंजन मिलेगा, जो सिक्स स्पीड मैनुअल Transmission या फिर सिक्स स्पीड टी सी के साथ जुड़ा होगा। वहीं खबरें निकलकर आ रही हैं कि इन दोनों ही गाड़ियों में एक point five litre turbo petrol engine मिलने की भी संभावना है, जहां इस पेट्रोल पावर ट्रेन के साथ टाटा इसे कम कीमत में लॉन्च कर सकती है, जिससे कि कंपनी को इन दोनों ही गाड़ियों की बिक्री बढ़ने की उम्मीद है। इसके अलावा company Harrier dot E V और सफारी डॉट ई वी को भी तैयार कर रही है। हालांकि दोनों ही गाड़ियों में आई सी ई और ई वी के बीच काफी ज्यादा अंतर देखने को मिलेगा, जिसमें फ्रंट ग्रिल डिजाइन और L E D D R else हो सकते हैं। रही बात इन दोनों ही अपकमिंग एस यू वीज की कीमत की, इसके बारे में कोई भी ऑफिशियल जानकारी बाहर नहीं आई है। तो गाइज ये थी Tata Harrier और टाटा सफारी फेसलिफ्ट की अनऑफिशियल बुकिंग के बारे में न्यूज अपडेट। होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पे ऑल पे क्लिक करें। तो जय हिंद दोस्तों, have a good night.